पुलिस ने शूटाउट में शामिल अंकित और उसके साथी सचन भिवानी को गिरफतार किया है ये दोनों लॉरंस विश्णॉय और गोल्डी बरार के ग्यांग में काम करते थे पुलिस ने इनके पास से पंजाब पुलिस की तीन वर्दी के अलावा एक 9mm की पिस्टल और 1.3mm की पिस्टल और डोंगल के साथ दो मोबाल सेट बरामत किये हैं पुलिस के मताबिक अंकित सिरसा ने नस्दीक से सिदु मुसे वाले पर गोली चलाई थी प्रिवर्ट फौजी के साथ अंकित उसकी गाड़ी में ही मौजूद था शुरू में अंकित और फौजी दोनों एक साथ भागे थे प्रिवर्ट को पुलिस ने पहले ही गिरफतार कर लिया था तब कि अन्य आरोपी सचिन भिवानी से दुमुसे वाला मामले के चार शूटरों को पना देने के लिए जिम्मिदार था पुलिस ने बताया कि सचिन भिवानी राजस्थान में लौरेंस भिष्णोय गैंक का पूरा काम समहाल था था पुलिस इन दोनों को तीन जुलाई की राद 11 बच कर 5 मिनट पर कश्मीरी गेट के पास महात्मा गांदी माक से गिरफतार कर चुकी है इसके बाद सेडो पिस्टल के अलावा पुलिस की तीन वर्दी भी इनके पास से बरामत की गई वहीं पुलिस इस मड़केस में शामिस दरजनों आरोपियों को अब तक हिरासत में ले चुकी है वहीं गोली मारने वाले शूटर्स की धड़ पकर जारी है सूत्रों की माने तो सभी शूटर्स लौरिंस विश्णोय के करीबी हैं उनकी गिरफतारी के लिए दिली, पंजाब, हर्याना और राजिस्थान बे पुलिस की ताबड तोड रेट जारी है इस से कुछ दिन पहले ही मुसेवाला मरग केस को लेकर हर्याना के फत्याबाद में पंजाब पोलिस ने दविश्दी थी जहां एक और संदिग्द देवेंदर और फिकाला पकड़ा गया था इस पर हत्याकान के दो संदिग्दों को शरण देने का आरोप है मददगारों से ही पूश्टाच के आधार पर पोलिस गोली मारने वाले शूटर्स का सुराग तलाशने में चुटी है गोहर तलब है कि 29 माई को वंजाब के मानसा जिले स्थिद जवार के गाउं के नस्दी सिदुमुसे वाला की गोलियों से बून कर हत्या कर दी गई थी क्यानजाब में बैठे गैंग्स्टर गोल्डी बरार ने सत्याकान के जिम्मेदारी ली थी गोल्डी बरार तिहाड जेल में बन कूख्याद गैंग्स्टर लॉरेंस विश्णोई का बेहत करीबी है इन्होंने अपने दोस्त विकी मिद्दु खेडा की मौत का बदला लेने के लिए इस हत्याकान को अंजामतिया था आपको बता दे कि विश्णे साल मिद्दु खेडा की गोली मार कर हत्या कर दे गए थी लॉरेंस गैंग का मारना था कि विकी के हत्यारों को सिधु मुसे बाला पना देने का कार्य कर रहे थे